सो बच्चों आपको कह रहा है कि find the side of a cube, तो एक क्यूब है उसका साइड आपको निकालना है, साइड का मतलब एज निकालना है, हुज surface area is given. अब देखो बच्चों यहाँ पर ये जो surface area दिया है, जब भी वो आपको बोल रहा है surface area तो समझ जाना वो टोटल surface area है। मतलब समझो यहाँ पर देखिए आपके पास एक क्यूब है, ठीक, तो क्यूब मैं आपके सामने यहाँ पर बना देता हूँ स्टूडेंट्स, ओके। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए, ये देखिए बच्चों यहाँ पर ये क्यूब है, ओके, ये ऐसे, ठीक, नाउ ये क्यूब है और क्यूब के साइड को हम लोग एल से दिखाते थे अगर आपको याद हो, ये एल है, इसकी लेंथ भी एल होती थी, इसकी ब्रेथ भी एल होती थी और इसकी हाइट भी एल होती थी। और क्यूब का जो टोटल surface area होता था सिक्स एल स्क्वायर। कैसे सर? एक फेस का एरिया कितना होगा, इसके टोटल सिक्स फेस है ना, वन पीछे टू, राइट में वन, थ्री, लेफ्ट में वन, टॉप पे वन, बॉटम में वन, टोटल सिक्स फेसेस हैं क्यूब के, ठीक है स्टूडेंट्स, one two three four five six, ठीक। वन फेस का एरिया कितना होता है, वन फेसेस का स्क्वायर होता है, देख लीजिए ये स्क्वायर शेप ही तो है, ठीक। तो स्क्वायर का एरिया क्या होता है, साइड का स्क्वायर यानी कि एल का स्क्वायर हो जाएगा। या आप ऐसे भी कर सकते हो लेंथ इंटू ब्रेथ, तो लेंथ की जगह भी एल आएगा और ब्रेथ की जगह भी एल आएगा, L into L, L square, यानी कि वन फेस का एरिया होता है एल स्क्वायर। तो टोटल सिक्स फेसेस का एरिया कितना हो जाएगा, six L square, L square को सिक्स से मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक। So total surface area of cube का जो फॉर्मूला होता है वो कितना होता है, वो होता है six L square, okay students. लेकिन टोटल surface area cube आपको देके रखा हुआ है कितना, सिक्स हंड्रेड, तो इसके नीचे हम इसकी वैल्यू लगा देंगे, भाई चेक कर लो ना, total surface area of cube कितना होता है सिक्स एल स्क्वायर, इसके नीचे इसकी वैल्यू रख दो सिक्स हंड्रेड, कितना दिया सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक, is equals to कितना हो जाएगा सिक्स एल स्क्वायर। लो अब यहां से आप क्या करोगे, यहां से आप सिक्स हंड्रेड, यहां से आप एल स्क्वायर की एल की वैल्यू निकाल लोगे बस। अब नेक्स्ट स्टेप देखिए सिक्स हंड्रेड, अब सेंटीमीटर स्क्वायर यहां से हटा दे रहा हूं, समझ जाना आप, एरिया सर सेंटीमीटर स्क्वायर में तो लेंथ आ जाएगी सेंटीमीटर में, तो six hundred is equals to six L square का मतलब होता है सिक्स इंटू एल स्क्वायर, ये लीजिए, यानी कि बच्चों सिक्स इंटू एल स्क्वायर किसके इक्वल हो रहा है, सिक्स इंटू एल स्क्वायर किसके इक्वल, भाई six hundred six into L square के इक्वल है, तो six into L square is equals to six hundred हो गया। अब एल स्क्वायर में सिक्स मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाएगा तो डिवाइड करेगा, इस तरीके से एल स्क्वायर की जो वैल्यू है वो आ जाएगी कितनी, सिक्स हंड्रेड, और ये सिक्स आके इधर डिवाइड लगाएगा, सिक्स वन ज़ा सिक्स होता है, सिक्स वन ज़ा सिक्स और two zeros as it is आ जाएंगे, यानी कि हंड्रेड अपॉन वन कितना होता है हंड्रेड। तो इस तरीके से एल स्क्वायर की जो वैल्यू है वो कितनी आ गई, हंड्रेड आ गई। अब ध्यान देंगे बच्चे, और जो टीचर्स भी देख रहे हैं ध्यान देंगे जरा, क्या करेंगे हम यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे, ठीक, और यहाँ स्क्वायर रूट लगाएंगे। जब भी हम स्क्वायर रूट लगाते हैं तो आगे प्लस और माइनस आता है, ये आप नाइन्थ क्लास में पढ़ोगे, अभी से सुन लो। जब भी आप स्क्वायर रूट हटाते हो तो दो वैल्यूज आती हैं, एक आती पॉजिटिव में, एक आती नेगेटिव में, लेकिन हम लोग CLASS 8 में पॉजिटिव लेंगे। क्यों सर? क्योंकि सर लेंथ हमेशा पॉजिटिव होती है। यस सर, लेंथ कभी भी नेगेटिव नहीं होती है, इसलिए हम लोग यहाँ क्या करेंगे, पॉजिटिव स्क्वायर रूट ही लेंगे। अ, सीधे शब्दों में बोलें तो एल स्क्वायर हटा दो, एल का स्क्वायर हटा के यहाँ स्क्वायर रूट लगा दोगे, ठीक है, और बस हंड्रेड का स्क्वायर रूट हो जाएगा। अब बताओ हंड्रेड का स्क्वायर रूट कितना होता है, टेन होता है। जिनको नहीं पता है मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ, हंड्रेड का स्क्वायर रूट क्या होता है? हंड्रेड को आप क्या लिखोगे? हंड्रेड को आप टेन इंटू टेन लिख सकते हो। अब आपने स्क्वायर रूट वाले चैप्टर में क्या पढ़ा था कि अगर दो नंबर सेम आ रहे हैं, इसका पेयर बना के बाहर निकाल लोगे तो स्क्वायर रूट से बाहर क्या आ जाएगा? टेन आ जाएगा। सो टेन सेंटीमीटर हो जाएगी इसकी लेंथ। ओके स्टूडेंट्स, लेंथ का मतलब है इसकी जो एज है या साइड है वो कितनी हो जाएगी? Ten centimetres. Okay, so this is your final answer. क्या लिखोगे? The side of the cube is ten centimetre. Note कर लीजिए।